क्या भारत PoK में कुछ बड़ा करने वाला है? यह सवाल आज पूरा पाकिस्तान पूछ रहा है। भारत में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर रह चुके अब्दुल बासित ने एक बड़ा दावा किया है। अब्दुल बासित ने कहा है कि भारत कुछ बेहद ही खतरनाक प्लान कर रहा है और हमें वक्त रहते सतर्क हो जाना चाहिए। दरअसल भारत से मिसफायर हुई एक मिसाइल पाकिस्तान में क्या जा गिरी, वहां तो हड़कंप ही मच गया। हालांकि भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस घटना पर खेद जताया है। उन्होंने कहा कि यह घटना मिसाइल की जांच करते वक्त हुई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि भारत का मिसाइल सिस्टम पूरी तरह से सुरक्षित और भरोसेमंद है। बहरहाल अब्दुल बासित ने कहा कि जरा याद किया जाए कि 22 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को भारत की संसद में एक प्रस्ताव पारित किया गया था। उस प्रस्ताव में कहा गया था कि भारत को PoK वापस लेना है। अब्दुल बासित ने कहा कि खाली मिसाइल दागकर भारत कहीं पाकिस्तानी फौज की तैयारियों का जायजा तो नहीं लेना चाहता। अगर यह बात सही है तो यह बेहद ही खतरनाक खबर है। अब्दुल बासित अपने डर में इतना आगे निकल गए कि उन्होंने ये तक बोल डाला कि हो सकता है कि भारत भी उसी रास्ते पर चलना चाहता हो जो यूक्रेन में रूस ने किया है। इसीलिए दुनिया को दिखाने के लिए भारत किसी का पक्ष नहीं ले रहा। आपको बता दें कि शुरुआत में पाकिस्तान का रुख काफी परिपक्व था, लेकिन अब धीरे-धीरे पाकिस्तान के नेताओं ने इस पर घटिया राजनीति करनी शुरू कर दी है। भारत ने अपनी तरफ से इस पूरे मामले की जांच भी शुरू कर दी है, लेकिन अब पाकिस्तान बाज नहीं आ रहा। पाकिस्तान के कुछ खाली लोग अब अपनी ही सरकार से सवाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान की एयरफोर्स भारत से मिसफायर हुई मिसाइल पर दो दिन बाद एक्शन में क्यों आई? मिसफायर होते ही उसका डिटेक्शन क्यों नहीं किया गया? पाकिस्तान के लोगों ने तो अब चीन को भी गाली देना शुरू कर दिया है। उनका कहना है कि पाकिस्तान के बॉर्डर पर चीनी एयर डिफेंस सिस्टम लगे होने के बावजूद भारत की मिसाइल कैसे पाकिस्तान में आ गई। पाकिस्तान ने अब अपने ही देश के लोगों के ट्विटर अकाउंट ब्लॉक करने शुरू कर दिए हैं। बहरहाल पाकिस्तान की मीडिया ये दावा कर रही है कि इस पूरे मामले में पाकिस्तान एयरफोर्स के दो एयर मार्शल्स को बर्खास्त कर दिया गया है।
दोस्तों, मैं हूं अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं क्लाइडोस्कोप। आज 15 मार्च भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने तकरीर की राज्यसभा में, जो कि भारत की पार्लियामेंट का ईवान बाला है, और उन्होंने तकरीर की जो भारत का मिज़ाइल 9 मार्च को पाकिस्तान में आकर गिरा मियाँ चन्नू में, उसके हवाले से उन्होंने कहा कि ये मैल फंक्शन था और उनको भी नहीं पता चला कि ये कहाँ गिरा। और दूसरा ये है कि साथ में उन्होंने ये भी कहा कि इंक्वायरी, हाई लेवल इंक्वायरी हो रही है और अभी कुछ कहना बहुत मुश्किल है। और फिर तीसरी बात यही की कि जी हमारे जो स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं और हमारे जो कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम्स हैं वो बड़े बड़े ज़बरदस्त हैं, आयरन क्लैड हैं।
तो उसके बारे में किसी को शक नहीं होना चाहिए। अब इन बातों में बड़ी बड़ी बहुत सी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं। पहले तो चले उन्होंने ये कह दिया कि हमें पता नहीं चला कि कहाँ गिरा। शायद वो ये प्रीएम्प्ट करना चाह रहे हैं इस बात को कि अगर, क्योंकि पाकिस्तान और भारत के दरमियान फॉरेन सेक्रेटरी लेवल पे भी हॉटलाइन मौजूद है, फिर डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस लेवल पे भी है, तो उसको पाकिस्तान को फौरी तौर पर मुतला क्या मुतला क्यों नहीं किया गया? शायद वो इस बात को बताना चाह रहे थे कि हमें तो पता ही नहीं चला कि वो कहाँ गया मिज़ाइल। अगर ये हालात हैं, अल्लाह ताला खैर करे इस इलाके का जो सिक्योरिटी के मामलात हैं। और अब अगर इतने ही आयरन क्लैड आपके कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम्स हैं तो फिर रिव्यू की क्या ज़रूरत है? तो इसका मतलब है कि बड़े लूप होल्स तो हैं आपके सिस्टम में, और अगर ये लूप होल्स ना होते तो ये मिज़ाइल किस तरह पाकिस्तान आ जाता और किस तरह। तो पाकिस्तान ने जो डिमांड किए हैं, जो बातें कही हैं, वो बिल्कुल दुरुस्त हैं। और अगर जो जॉइंट प्रोब की बात की है वो तो भारत ने मानना उसको नहीं है। ये भी बात अपनी जगह एक लिहाज से जो है मुतवक्को ही है कि जब वो इन्वेस्टिगेशंस कंप्लीट हो भी जाएंगी तब भी जो है उन्होंने शायद पूरी तरह हमारे से वो शेयर ना करें, और सरकारी तौर पे तो कतई तौर पे ना करेंगे, और ना ही जॉइंट इन्वेस्टिगेशन या प्रोब का कोई कोई उम्मीद लगती है। दूसरी तरफ ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है दोस्तों कि चाइना ने कल एक बयान दिया है और उन्होंने उनके जो फॉरेन ऑफिस की स्पोक्स पर्सन उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान की जो पोजीशन है उसकी तायीद की है कि पाकिस्तान और भारत को इस मामले में बातचीत करनी चाहिए और देखना चाहिए कि और अश्योर करना चाहिए कि दोबारा इस किस्म के मामलात ना हों। तो उन्होंने एक लिहाज से पाकिस्तान की जो पोजीशन है, जो हमारी डिमांड है, उसको आ, हम, हमारा सपोर्ट किया है। दूसरी तरफ अमेरिका के कल जो स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान हैं नेड प्राइस, उन्होंने तो बस इसको एक सवाल के जवाब में बिल्कुल मामला ख़त्म ही कर दिया। उन्होंने कहा कि जी कोई ऐसा मसला नहीं है और ये सिर्फ एक एक्सीडेंट ही था, एक्सीडेंटल मामला था, इससे बियॉन्ड और कोई चीज़ नहीं थी। भैया आप किस तरह ये कह सकते हैं कि एक्सीडेंटल मामला है? जो भारत ने कह दिया आपने यकीन कर लिया। आप थोड़ा बहुत ये सीरियस मामला है और ये कोई आम पाकिस्तान और भारत के दरमियान कोई ऐसे आम जो मामलात हैं वो नहीं है। ये एक इसमें सिक्योरिटी के इश्यूज़ इन्वॉल्व हैं और अगर हमने इसको इसी तरह ही जो है कारपेट के अंदर रख दिया कि चलें जी कोई बात नहीं है, तो फिर ये बड़ी मैं समझता हूँ गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा अमेरिका ने भी किया है। ठीक है, अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात में इस वक्त सर्द मेहरी है, बस इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि जो ख़ित्ते के सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स हैं या जो सिक्योरिटी मामलात हैं आप उन पे इस किस्म का गैर ज़िम्मेदाराना किस्म का बयान दें। आपको ये पोजीशन लेनी चाहिए थी कि भारत के जो मामलात हैं उनके कंट्रोल जो कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम्स हैं वो ठीक नहीं हैं, स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स ठीक नहीं हैं और ज़रूरत इस अमर की है कि वो इन एस ओ पीज़ को बेहतर से बेहतर करें और पाकिस्तान को कॉन्फिडेंस मिले। इतना तो आपको कहना चाहिए था। पाकिस्तान में आकर वो मिज़ाइल गिरा, अगर खुदा ना खास्ता वो मिज़ाइल जो है, जिस तरह मैंने पहले कहा, किसी तौर उस नुकसान हो जाता तो उसकी तो बड़ी सीरियस रिपरकशंस हो सकती थी। तो अमेरिका जैसे मुल्क से मैं तवक्को नहीं रख रहा था, इसके बावजूद कि हमारे ताल्लुकात में उस तरह नहीं है और उनकी अमेरिका के साथ एक, भारत के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, मैं फिर भी ये तवक्को रख रहा था कि शायद अमेरिका कोई थोड़ा बहुत सैनिटी का मुजाहरा करे और एक ऐसा बयान दे जिसमें भारत पे एक प्रेशर तो हो कि भाई इस तरह तो ये मामलात नहीं चलेंगे, आपका इतना जो है ह्यूज आर्सनल है, आप धड़ाधड़ हथियार बनाए जा रहे हैं, चाहे वो कन्वेंशनल हो या एटमी हो, और अगर ये आपके इतनी मसाइल हैं एस ओ पीज़ में तो फिर तो अल्लाह खैर करे। ये आज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ यह हुआ, कल ये चाइना के हवाले से भी हो सकता है, किसी और मुल्क के हवाले, और चाइना के अगर हो जाता तो फिर उसकी क्या रिपरकशंस होती। तो इस मामले को इस तरह लाइटली कैजुअली नहीं लिया जा सकता। तो आज वज़ीर दिफा जो हैं उनके भारत के राजनाथ सिंह, उन्होंने एक जो है परफंक्टरी किस्म की स्टेटमेंट दे दी आ, उनको भी, और यही है कि उसको थोड़ा यही कहा कि बस ठीक है जी, अब हो गया, इसको भूल जाइए, दुनिया को यही मैसेज था। तो इसको भूला तो नहीं चाहिए पाकिस्तान को, ये अब कंसिडर करना चाहिए किस किन फोरम्स में इस, इस मामले को उठाया जा सकता है, क्योंकि ये कोई आम सा मामला नहीं है, सीरियस मामला है और दुनिया को इसका बहरहाल नोटिस लेना चाहिए। और अगर नहीं लेते, इस तरह ही ये मामला रफ़ा दफ़ा हो जाता है तो बड़ी आ, मैं समझता हूँ कि दुनिया के लिए और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के लिए, चीन के लिए बड़ी एक ख़तरात लाहक हो सकते हैं। तो यही गुजारिश करना चाहता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी हुकूमत इस बारे में सोच रही होगी कि किस तरह इस मामले को इंटरनेशनल फोरम्स में, जो रेलेवेंट इंटरनेशनल फोरम्स हैं, वहाँ किस तरह उठाया जाए। बदकिस्मत और।